Hello everyone, this is Aman Agarwal. So guys, आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं TCS CodeVita results के बारे में। सो, जैसे अभी आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि अभी रिसेंटली टीसीएस का कोडवीटा एग्जाम हुआ था। आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि टीसीएस दो तरीके से हायरिंग करती है, एक एनक्यूटी से हायरिंग करती है, कोडवीटा से हायरिंग करती है। सो कोडवीटा एग्जाम अभी रिसेंटली कोडवीटा एग्जाम हुआ था एंड उस एग्जाम का उस राउंड वन का रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आप लोग इनकी वेबसाइट पे जाके देख सकते हो। आप लोग को गूगल पे सर्च करना है TCS CodeVita. जैसे आप टीसीएस पे सर्च करोगे TCS CodeVita, डायरेक्टली इनकी वेबसाइट्स पे आपको दिख जाएगी रिजल्ट्स आर ओपन. ठीक है, वहां पे आप लोग को अपना लॉगिन आईडी डाल के वहां पे आपको रिजल्ट्स दिख जाएंगे, वहां पे आपकी रैंक्स दिख जाएगी। तो अभी तक जितने भी स्टूडेंट्स ने अपना अपना रिजल्ट्स नहीं देखा है, सबसे पहला आपका काम रहेगा गूगल पे जाओ, TCS CodeVita सर्च करके अपने रिजल्ट्स देख सकते हो। सो इनके राउंड वन के रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। बट इस वीडियो के अंदर हम क्या करने वाले हैं वो मैं आपको वीडियो स्टार्ट होने से पहले बता देता हूँ। हम कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं कि भैया क्या कट ऑफ होने वाली है, कितने क्वेश्चन सही करने पे कौन सी प्रोफाइल मिलेगी, क्या हमें इंटरव्यू कॉल आ जाएगी। तो बहुत सारे आप सभी स्टूडेंट्स के डाउट्स होंगे, वो इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। एंड वीडियो एंड तक देखना क्योंकि कंप्लीट वीडियो आप लोगों को काफी हेल्प करने वाली है। काफी स्टूडेंट्स चैनल पे नए हैं, जो चैनल पे नए हैं उन सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूँ कि इस चैनल की हेल्प से ऑलरेडी काफी स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट हुई है टीसीएस के अंदर। ठीक है, जितने भी 2025 बैच के कैंडिडेट्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स को बताता हूं, आपके सीनियर 2024 बैच के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, काफी स्टूडेंट्स की टीसीएस के अंदर प्लेसमेंट्स हुई है मल्टीपल प्रोफाइल्स पे, चाहे वो निंजा हो, चाहे वो आपकी प्राइम प्रोफाइल हो, चाहे आपकी डिजिटल प्रोफाइल हो, असेंचर जैसी कंपनी के अंदर प्लेसमेंट हुई है। तो इस चैनल की हेल्प से काफी स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट हुई है काफी अच्छी अच्छी कंपनीज के अंदर। ठीक है, सो ये चैनल आपकी प्लेसमेंट्स के अंदर आपको काफी हेल्प करने वाला है। सो चैनल को जाने से पहले, इस वीडियो के एंड होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हो सकता है कि आपकी प्लेसमेंट्स का भी रीजन ये चैनल बन जाए। क्योंकि जो टॉप नॉच लेवल कंटेंट आप लोग इस चैनल पे देखते हो, वो टॉप नॉच लेवल कंटेंट लाने में हमारी काफी मेहनत लग जाती है, काफी चीजें हमें देखनी पड़ती है, काफी स्ट्रगल लगता है उसके पीछे, काफी मेहनत लगती है। बट आप लोग के लिए ऐसे टॉप नॉच लेवल कंटेंट आता रहेगा। सो आपको बस चैनल को सब्सक्राइब करना है। सो इस वीडियो के अंदर बात करने वाले ऑल राउंड्स कट ऑफ के बारे में, कंप्लीट कोडवीटा के रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे, जो भी कट ऑफ है कि कितने क्वेश्चन सही करने पे कौन सी प्रोफाइल मिलेगी, सारी चीजें डिस्कस करते हैं one by one. So video start करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं राउंड वन की। सो सभी स्टूडेंट्स को पता है कि राउंड वन के अंदर सिक्स क्वेश्चन आए थे। अब आप लोग बोल लोगे भैया ये सब चीजें हमें पता है, मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सिक्स क्वेश्चन आए थे, सिक्स आवर के अंदर आपको कंप्लीट करने थे। ठीक है, जिसका ट्वेंटी फोर आवर का स्लॉट रहा था।
मतलब 24 घंटे के अंदर आप कोई भी सिक्स आवर पिक कर सकते हो एंड उन सिक्स आवर के अंदर आपको सिक्स क्वेश्चन करने थे। अब किसी स्टूडेंट्स के दो क्वेश्चन सही हुए होंगे, किसी स्टूडेंट्स के तीन क्वेश्चन सही हुए होंगे, किसी स्टूडेंट्स के चार क्वेश्चन सही हुए होंगे एंड कोई कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स भी होते हैं जिनकी कोडिंग बहुत अच्छी होती है, उनके फाइव क्वेश्चन भी सही हुए होंगे। अभी जो क्वेश्चन पैटर्न था कि क्वेश्चन कहाँ से आ रहे थे, अगर हम बात करें सो कोड फोर्सेस के पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप लोग लीट कोड के मीडियम से हार्ड लेवल क्वेश्चन कर सकते हो, medium to hard level question अगर आप लोग लीट कोड के आपने देखे होंगे, वही सेम क्वेश्चन, मतलब उन टाइप के क्वेश्चन लॉजिक सेम रहने वाला है। देखो क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज हो जाती है, उस टाइप के क्वेश्चन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसके अंदर आई थी, ठीक है। तो मीडियम टू हार्ड लेवल के जो लीट कोड के क्वेश्चन होते हैं, हम मान के चल सकते हैं कि उस टाइप के क्वेश्चन आए थे, उस टाइप का लॉजिक यहाँ पे लगने वाला था। तो कोडवीटा, जो कोडवीटा का एग्जाम होता है, कोडिंग का एग्जाम होता है, ये एक अच्छे खासे लेवल का एग्जाम होता है, मतलब बहुत बेसिक क्वेश्चन नहीं आते हैं, एक अच्छे लेवल के आते हैं। अगर आप लोग की बहुत अच्छी कोडिंग है कि आप कहीं किसी स्टार रेटिंग आपकी कहीं अच्छी कोड फोर्सेस पे आप कोड करते हो, लीट कोड पे आपने अच्छे खासे क्वेश्चन सोल्व किए, तो तभी आप ये कोडवीटा का राउंड वन क्रैक कर सकते हो। अब बात करते हैं कट ऑफ के बारे में कि भैया कितने क्वेश्चन सोल्व करने पे हमें कौन सी प्रोफाइल मिल सकती है, क्योंकि there are many profiles, ninja, digital, prime. अभी मैं आपको बता देता हूँ। राउंड वन है कट ऑफ, एक एक करके सारी चीजें के बारे में बात करेंगे। निंजा प्रोफाइल, अगर आपको निंजा प्रोफाइल के बारे में अगर हम बात करें तो थ्री टू फोर क्वेश्चन अगर आप कर लेते हो, लाइक काफी स्टूडेंट्स ने तीन क्वेश्चन सोल्व किए होंगे, काफी स्टूडेंट्स ने चार क्वेश्चन सोल्व किए होंगे, ये डिपेंड करेगा रैंकिंग के, काफी कॉलेजेस के अंदर अलग अलग कट ऑफ रहती है। तो तीन क्वेश्चन अगर आपने सही किया तो आप मान के चल सकते हो कि आप निंजा के लिए एलिजिबल हो जाओगे। डिजिटल के लिए आप चार से पांच क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो एंड प्राइम के लिए आप पांच से छह क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो ये बात तो हो गई क्वेश्चंस की, ये बात तो हमने कर ली क्वेश्चंस की। अभी काफी स्टूडेंट्स के बहुत सारे डाउट्स हैं कि भैया अभी टीसीएस के अंदर अभी हमारे इंटरव्यूज आएंगे क्या, कि राउंड वन के बाद हमें इंटरव्यू की कॉल आएगी क्या, हमारी ये पर्टिकुलर रैंक है, ये पर्टिकुलर रैंक है कि इस रैंक पे हमें इंटरव्यूज आएगा क्या, आप राउंड टू के अंदर क्या क्वेश्चंस आएंगे, क्योंकि काफी स्टूडेंट्स की जिनकी भी रैंक आ चुकी है उनके राउंड टू का शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं आप लोग। तो आप लोग को मैं बता देता हूं, आपको बिल्कुल फ्री में आप टीसीएस के इंजीनियर से, टीसीएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर से आप वीडियो मीट कर सकते हो बिल्कुल फ्रीली, ठीक है, बिल्कुल फ्रीली आप कर सकते हो। मैं आपको बता देता हूं कि आप कैसे बुक कर सकते हो। You can search on Heeto. Heeto एक प्लेटफॉर्म है, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा जहां पे आप बिल्कुल फ्रीली, फ्रीली आप टीसीएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर से मिल सकते हो। You can search I am looking for TCS software engineer. Description के अंदर जो लिंक मिलेगा आपको वहां पे आप सर्च करोगे I am looking for a TCS software engineer, so आपको मल्टीपल प्रोफाइल्स मिल जाएगी। एंड जैसे आप कोई भी प्रोफाइल को ओपन करते हो मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत सारे यहाँ पे आपको पेड भी मिल जाएंगे, बहुत सारे अनपेड मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अर्घ्या दे, इनका डिस्कवरी कॉल बिल्कुल जीरो रुपीज की है। सो आप यहाँ पे अपना जाके स्लॉट बुक कर सकते हो एंड बहुत सारे डाउट्स जो काफी स्टूडेंट्स के मन में है वो आप डाउट्स यहाँ पे कवर कर सकते हो। देखो संडे को यहाँ पे 22 दिसंबर अपना स्लॉट बुक कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे टाइम्स आपको दिए गए हैं, जो भी टाइम आपका प्रेफरेबल हो आप कंफर्म डिटेल्स पे जाना। अभी मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ बिल्कुल फ्रीली। अब यहाँ पे आप सोचोगे थ्री हंड्रेड रुपीज यहाँ पे शो हो रहा है, क्योंकि अगर आप सेशन की रिकॉर्डिंग लोगे तो ये थ्री हंड्रेड रुपीज लगेंगे। ये आप देख सकते हो, आप जैसे हटाओगे आप फ्री में बिल्कुल इनका सेशन ले सकते हो। जब एक टीसीएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर से आपकी बात होगी, आप वहां से चीजें पूछ सकते हो उनसे, क्योंकि बहुत सारे हमारे मन के अंदर डाउट्स होते हैं कि भैया हमारी ये पर्टिकुलर रैंक आई थी। अब इतने सारे डाउट्स को आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करोगे, सो हर एक डाउट का कमेंट का रिप्लाई करना मेरे लिए इम्पॉसिबल सही है, आप सभी स्टूडेंट्स को पता है। सो आप लोग क्या कर सकते हो, टीसीएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर से बात कर सकते हो डायरेक्टली, एंड कोई भी पैसा आपका नहीं लग रहा है, एक सिंगल पेनी भी आपकी नहीं लग रही है, फ्री में आप वीडियो मीट कर सकते हो। यहाँ पे आप सारे डाउट्स पूछ सकते हो कि भैया राउंड टू के अंदर भी आप चीजें पूछ सकते हो, इंटरव्यू के बारे में पूछ सकते हो। अब बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट फैक्टर, जो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि भैया हमारी जो रैंक आई है वो किस बेसिस पे आती है, जो क्वेश्चंस होते हैं वो किस बेसिस पे चेक होते हैं, जो हमारा स्कोर बनता है वो किस बेसिस पे बनता है। सो, सबसे पहली चीज है कोड क्वालिटी। अब कोड क्वालिटी बहुत ज्यादा ये चीज मतलब ये मान के चलना कि ये बहुत मैटर करती है कि आपका जो कोड है उसकी क्वालिटी क्या है, किस लेवल का आपने कोड लिख रखा है, कितने फंक्शंस बना रखे हैं, कितने नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स ले रखे हैं, क्या जो आपका कोड है उसकी अप्रोच ऑप्टिमल है या फिर वो एक ब्रूट फोर्स अप्रोच पे रन कर रहा है। तो थ्रोली उसके कोड का रिव्यू होता है। ऐसा नहीं होता है कि कंपाइलर ने रन कर दिया सारी चीजें होगी। जब स्कोर जनरेट होता है तो जो आपने कोड लिखा है वो जो आपका टेन टू ट्वेल्व लाइन मतलब बहुत बड़ा होता है कोड तो ठीक है, बट हम मान के चल सकते हैं कि जो भी आपने बीस तीस लाइन का कोड लिखा है वो पूरा पूरा थ्रोली चेक होता है कि आपकी जो कोड की मॉड्यूलरिटी है वो कैसी है, कोड की क्वालिटी कैसी है, अप्रोच क्या यूज की है, क्या ये अप्रोच जो आपने यूज किया वो ऑप्टिमल अप्रोच है, क्या आपने स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा यूज की है, क्या आपने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा यूज की है। सो कोडवीटा के अंदर सिलेक्शन लेना not a not a easy task, ठीक है। सो कोडवीटा के अंदर सिलेक्शन लेना, कोडवीटा से सिलेक्शन लेना एक इजी टास्क नहीं है। आपके कॉलेज के अंदर टीसीएस आएगी, निंजा का टेस्ट होगा, वो उससे आप सिलेक्शन ले सकते हो, वो एक इजी टास्क हो सकता है, बट कोडवीटा के थ्रू सिलेक्शन लेना एक इजी टास्क नहीं है। प्लैग चेक, अब काफी स्टूडेंट्स सोचते हैं कि भाई मैं तो अपने फ्रेंड का कोड कॉपी पेस्ट कर लूंगा। अब आप लोगों ने खुद देखा होगा जो इनके प्लेगरिज्म पूरा सिस्टम होता है वो काफी इनका अच्छा है, प्लेग चेक होता है। Next point, don't waste time in Telegram copy paste code. अब बहुत सारे टेलीग्राम पे कोड आ जाते हैं, वहां से हम कॉपी पेस्ट करके सोचते हैं कि ये तो हमारा रन कर जाएगा, ये चीजें सही हो जाएगी। सो प्लेगरिज्म में आपका कोड आ जाएगा, आपको कोई किसी को भी एक सिंगल पेनी नहीं देनी है, आपको किसी को भी एक सिंगल पेनी नहीं देनी है।
किसी को भी एक एक रुपया नहीं देना है कोड के लिए, ठीक है। अगर आपसे आता है देन आप करो अच्छे तरीके से। आप अपने अगर किसी आपके दोस्त को आती है कोडिंग तो आप उससे करा सकते हो। आपको खुद से करना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सपोज करते हैं कि यहाँ पे आपने चीटिंग करके भी आप इंटरव्यू राउंड तक चले गए, तो इंटरव्यू राउंड से पहले आप राउंड टू में आपको प्रॉब्लम आ जाएगी, इंटरव्यू में आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। सो आपको चीटिंग से काम नहीं करना है, ठीक है। Now move to the round two pattern. अब राउंड टू जो होता है जिसके अंदर number of question eight question होते हैं एंड एट आवर का ये रहते रहता है, ठीक है। नेक्स्ट इंटरव्यू। अब जितने भी स्टूडेंट्स ने राउंड वन दिया है अब तक 2023 बैच की अगर मैं बात करूं तो राउंड वन के बाद, मतलब राउंड वन के बाद क्या होता था कि राउंड वन के बाद इंटरव्यू कॉल आ जाती थी। अब हो सकता है कुछ कैंडिडेट्स को इंटरव्यू कॉल आ जाए राउंड वन के बाद, बट आपको राउंड टू भी देना है, क्योंकि राउंड टू से क्या फायदा होगा, जो आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, हैकाथॉन टाइप रहता है, आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, बेटर आपको प्लेसमेंट्स मिलेगी, ठीक है, अच्छी प्रोफाइल्स मिलेगी एंड उसके बेसिस पे आपको निंजा, डिजिटल, प्राइम, ये तीन प्रोफाइल पे इंटरव्यू आपके होगी। आपको सबको पैकेज पता होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं। इसका आपका अप्रोक्स थ्री एल पी रहता है, थ्री पॉइंट फाइव, इसका आपका सेवन एल पी के अप्रोक्स रहता है, मैं एग्जैक्ट नहीं लिख रहा हूँ, इसका नाइन एल पी के अप्रोक्स रहता है। सो सभी स्टूडेंट्स को पता है। एंड ये ग्रेजुएट्स के लिए रहता है, पोस्ट ग्रेजुएट्स के लिए थोड़ा अलग हो जाता है। जैसे यहाँ पे प्राइम का इलेवन एल पी होता है, एम सी और एम टेक वाले स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो ये आपको पता है पैकेज क्या रहता है। अब इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करनी है, ये सब चीजें कैसे करनी है। सो आप one to one mock interview conduct करा सकते हो, आप one to one mock interview भी कंडक्ट करा सकते हो, ये भी एक बेस्ट चीज है। मैं अपनी प्रोफाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दूंगा, जिसमें आप अपना one to one mock interview book कर सकते हो, interview prep and tips book कर सकते हो, बहुत सारी चीजें एंड एक बहुत मिनिमम अमाउंट पे आपको मेंटोरशिप मिल जाएगी, चीजें आपको समझ में आ जाएगी। ये मॉक इंटरव्यू की हेल्प से ऑलरेडी काफी स्टूडेंट्स को काफी हेल्प हुआ है। असेंचर के अंदर हमने काफी स्टूडेंट्स के मॉक इंटरव्यूज लिया है एंड उनका असेंचर के अंदर सिलेक्शन हुआ है। तो जब भी आपका इंटरव्यू होगा, मतलब आप उससे पहले अपने मॉक इंटरव्यू कंडक्ट करा सकते हो, इंटरव्यू प्रेप एंड टिप्स ले सकते हो, क्योंकि काफी स्टूडेंट्स के इंटरव्यू की प्रिपरेशन का डाउट रहता है कि भैया क्या प्रिपेयर करना है, तो बहुत सारी सर्विसेज आपको मिल जाएगी। मैं अपना आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ये मॉक इंटरव्यूज, ये मेंटोरशिप मैं कभी भी अपनी टीम से नहीं कराता हूँ, ये खुद मैं लेता हूँ, क्योंकि जितने थ्रोली मैं आपको समझ सकता हूँ, जितने मैं आप स्टूडेंट्स को, एक स्टूडेंट को समझ सकता हूँ, एंड एक स्टूडेंट भी चाहेगा कि भैया से ही उसका इंटरव्यू हो, भैया ही उसको मेंटोरशिप करे, ना कि उनकी टीम। सो मैं आपको पहले ही बताता हूँ, ये मॉक इंटरव्यू होगा जो मेरे साथ होगा एंड इस प्राइस पे एक बहुत मिनिमम अमाउंट रखी है, हंड्रेड, हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, ठीक है, एक अंडर टू हंड्रेड रुपीज कह सकता हूँ मैं, अंडर टू हंड्रेड रुपीज की अमाउंट पे सर्विसेज पे आपको सर्विसेज मिल जाएगी आपके भैया के साथ। तो डिस्क्रिप्शन के अंदर भी लिंक प्रोवाइड कर दिया है। सो आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं लेनी है, कोई भी आपको टेंशन नहीं लेनी है। जो भी आपका डाउट है, जो भी आपको लग रहा है कि भैया ये मेरा डाउट है, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर सकते हो एंड टीसीएस के सॉफ्टवेयर इंजीनियर से वीडियो मीट कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, जिसमें आप चीजें सीख जाओगे, जिसमें आपको चीजें पता चल जाएगी। जो भी आपका डाउट होगा, काफी स्टूडेंट्स के बहुत सारे डाउट्स हैं तो वो भी आपके क्लियर हो जाएंगे। होप्स आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।